देखिए क्वेश्चन है LeetCode 2260 minimum consecutive cards to pick up. आपको एक एरे दी जाएगी कार्ड्स की और जो नंबर है ये रिप्रेजेंट कर रहा है कार्ड की वैल्यू। दो कार्ड्स ऑब्वियसली मैच होंगे अगर उनकी वैल्यू सेम होगी। आपको निकालना है मिनिमम नंबर ऑफ लगातार आने वाले कार्ड्स जो कि आपको पिक करने हैं ताकि उसमें एक पेयर हो जाए मैचिंग कार्ड्स का। ठीक है, ये है क्वेश्चन। अगर कोई भी ऐसा एरे नहीं मिलता है आपको कि आप उसमें दो मैचिंग कार्ड्स ला पा रहे हैं तो माइनस वन रिटर्न करना है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, ये आपके पास एरे है और इस समय देखेगा थ्री फोर आया मेरे पास, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। थ्री फोर टू आया, कोई दिक्कत नहीं है। थ्री फोर टू थ्री जैसे ही आया तो ये मेरा आंसर आ जाएगा। ठीक है, मिनिमम नंबर ऑफ कार्ड जो कि मुझे पिक करने हैं ताकि उनमें दो सेम कार्ड्स आ रहे हैं। ठीक है, वही बोल रहा है we can pick up cards three four two three. Basically एक सब एरे निकालनी है हमें, ठीक है, सब एरे निकालनी है ताकि उसमें दो एलिमेंट्स सेम आ जाएं। जैसे कि ये सब एरे ले सकते हैं या फिर ये सब एरे ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है दो फोर सेम आ रहे हैं एंड यहाँ पर क्या हो रहा है दो थ्री सेम आ रहे हैं। और यहाँ पे देखेगा सारे ही कार्ड्स जो हैं वो डिफरेंट हैं, तो हम कोई भी एरे नहीं बना सकते हैं जिसमें दो कार्ड्स सिमिलर हैं। ठीक है, तो माइनस वन रिटर्न कर रहे हैं। ठीक है, तो basically length of sub array निकालनी है। ठीक है, minimal length of sub array जिसमें दो कार्ड्स सिमिलर है। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन, कैसे कर सकते हैं। देखिएगा एक काम कर सकते हैं हम, हम इनको स्टोर कराते चलते हैं, एक लूप चलाएंगे और इन एलिमेंट्स को स्टोर कराते चलेंगे हैश मैप में। ठीक है, ये देखा मैंने हैश मैप में डाल दिया और की क्या होगा, ये खुद नंबर और वैल्यू क्या होगा इसका, इंडेक्स। बताता हूँ इंडेक्स क्यों ले रहे हैं। ठीक है, तो इस एरे के कॉरस्पॉन्डिंग एक हैश मैप तैयार हो सकता है। जैसे कि देखेगा थ्री में लिखा हुआ है जीरो, फिर हम फोर पे गए, फोर पे क्या लिखा हुआ है वन, then हम टू पे गए, टू पे क्या लिखा हुआ है टू लिखा हुआ है, उनके इंडेक्सेस, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर देखो थ्री आया, थ्री हम ऑब्वियसली चेक कर रहे हैं ऑलरेडी स्टोर है या नहीं है। अच्छा, अब क्योंकि थ्री ऑलरेडी स्टोर है, देख रहे हो मैप में ऑलरेडी स्टोर है ये रहा, तो हम क्या कर सकते हैं, इसका मतलब है क्या कि ये वाली सब एरे बन जाएगी हमारी मिनिमल लेंथ की, जिसमें दो कार्ड सेम आ रहे हैं और उनकी लेंथ निकालनी है इस समय। तो लेंथ कैसे निकालेंगे, इसका इंडेक्स और इसका इंडेक्स मेरे पास है, ठीक है, तो इसका इंडेक्स क्या होगा zero one two three three, और इसका इंडेक्स मेरे पास है ही three minus zero plus one plus one is equal to चार। ठीक है, बेसिकली इसकी लेंथ निकाल रहे हैं तो इसलिए प्लस वन निकाल रहे हैं। ठीक है, ठीक है, समझ में आता है ना प्लस वन क्यों किया। क्लास में एक से लेकर पचास रोल नंबर तक के बच्चे हैं, तो मैंने आपसे पूछा कितने बच्चे हैं, पचास माइनस एक प्लस वन, ठीक है, प्लस वन इसलिए किया। ठीक है, अच्छा चार आ गया, बहुत अच्छी बात है भाई, चार आ गया और हमने इटरेट भी कर लिया यहाँ तक। ठीक है, अब चार पे आएंगे। अच्छा, अब देखिएगा ये सब एरे जो है इसका आंसर जो है हमने स्टोर करना पड़ेगा कहीं, ये जो चार आया है ये कहीं स्टोर कराना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में जो सब एरेज आएंगी, एलिमेंट्स आएंगे, उसमें इससे कम सब एरे का साइज मिल जाए, तो इसको हम स्टोर करा लेंगे कहीं और फिर कंपेयर करते चलेंगे कि चार से कोई कम आ रहा है या नहीं आ रहा है, ऐसे। अच्छा ठीक है, अब देखिए ये वाली सब एरे तो हमारी हो गई है कंप्लीट, ठीक है, और थ्री हैश मैप में अब ये है या ये है, ठीक है, समझ रहे हो। इंडेक्स थ्री का कौन सा डालूं, ये वाला या फिर ये वाला। आप देखिएगा three four two three four seven, ये वाला का तो काम खत्म हो गया है, ठीक है, तो हम ये विंडो में से हटा सकते हैं, ये विंडो में से हटा सकते हैं। तो हम इस वाले को, इस वाले इंडेक्स को यहाँ पे अपडेट कर देंगे, यहाँ पे डाल देंगे थ्री, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ से नई शुरुआत होगी क्वेश्चन की एक तरह से, ये मान लीजिए, ठीक है, ये हमारी सब एरे है, अब ये वाली सब एरे से स्टार्ट होगी, ये विंडो जो है हमारी क्या है, अब नया क्वेश्चन बन जाएगा। अब ये देखेगा कि आगे चल के कि क्या फोर ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, हाँ करता है, ठीक है, सेम फोटो अब यहाँ चलेगी, ठीक है, करके दिखा देते हैं एक बार। एक मैप ले लीजिए, ठीक है, इंट आर ई एस मैं ले लेता हूँ अभी के लिए जीरो, और लास्ट में हमारा सुंदर आर ई एस हम रिटर्न करा देंगे, ठीक है। अच्छा, अब क्या करते हैं, हम लूप चला लेते हैं, I is equal to zero, I less than cards dot length, I plus plus, ठीक है, और मैप में हम पुट करते रहेंगे, मैप डॉट पुट क्या कर रहे हैं, कार्ड्स आई को पुट कर रहे हैं की में और इंडेक्स को पुट कर रहे हैं वैल्यू में, ठीक है। ऑब्वियसली अगर पहले चेक करेंगे कि अगर मैप डॉट कंटेन्स की, अगर इफ मैप डॉट कंटेन्स की, यानी कि वो नंबर अगर पहले से है मैप में, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, देखिए कि हमारा जो सब एरे है ना वो सुंदर बन चुका है, ठीक है, यानी कि जैसे यहाँ पे थ्री फोर टू आया, ठीक है, अगली बार थ्री आएगा, इसका मतलब क्या है, हमारा आंसर सुंदर बन चुका है, इसमें दो सेम आ गए हैं। तो हम क्या करा देंगे, आर ई एस को अपडेट करा देंगे, R E S is equal to, अब देखिए हमें मिनिमम चाहिए ना, मिनिमम, तो मैथ डॉट मिन करेंगे, पुराना आर ई एस अगर कुछ रहा होगा, और करंट सब एरे की लेंथ, करंट सब एरे की लेंथ कैसे निकलेगी बताइएगा, नहीं बताया था मैंने, जो न्यू इंडेक्स है माइनस पुराना इंडेक्स जो है map dot get cards I में जो पड़ा होगा प्लस वन, ठीक है, ये है, इससे लेंथ निकल जाएगी। अच्छा, हम मैथ डॉट मिन कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हो सकता है कि आर ई एस ये जीरो ही हो। अब देखो जीरो कॉमा समथिंग और मिनिमम निकाल रहे हैं तो हमेशा जीरो ही आएगा, तो इसको कर देते हैं इंटीजर डॉट मैक्स वैल्यू, समझ रहे हो बात को, क्योंकि हम नहीं चाहते ना जीरो कॉमा समथिंग हमेशा जीरो ही आए, फायदा क्या होगा इस करने का। लेकिन अगर मैं एक करोड़ कॉमा समथिंग करूंगा और उसमें से मिनिमम निकालूंगा तो ऑब्वियसली ये वाला आएगा, एक करोड़ तो बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक है, ऑब्वियसली एक करोड़ नहीं है, कुछ और ही है यहाँ पे। अच्छा, और हमेशा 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 यहाँ पर मैं क्या पटकूंगा, map dot put cards of I I, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इसका काम खत्म हो गया है। अब अगर आर ई एस, अच्छा, आर ई एस में आंसर आ गया होगा, लेकिन हो सकता है आर ई एस में अभी भी इंटीजर की मैक्स वैल्यू पड़ी हो, समझ रहे हो।
अगर इंटीजर की मैक्स वैल्यू पड़ी, इसका मतलब क्या है, ये कंडीशन चली नहीं है, इसका मतलब सब एरे है ही नहीं। तो मैं लिख देता हूँ अगर आर ई एस अभी भी क्या है, इंटीजर डॉट मैक्स वैल्यू है, तो माइनस वन रिटर्न करा दीजिएगा, क्योंकि इसने बोला है माइनस वन रिटर्न कराना है। नहीं तो आप अपना आर ई एस ही रिटर्न करा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमारा आंसर आ गया होगा एटलीस्ट वंस। ठीक है, रन किया, सबमिट करते हैं। और टाइम कम्प्लेक्सिटी कितनी है इसकी, बिग ऑफ एन ही है, एक ही लूप चल रहा है। एंड स्पेस कम्प्लेक्सिटी कितनी है, एक्सेप्ट तो हो गया, बहुत अच्छी बात है। स्पेस कम्प्लेक्सिटी कितनी है इसकी, हमने एक मैप यूज किया है, ठीक है, हो सकता है सब यूनिक ही हो, तो big of N space complexity है। वीडियो समाप्त होती है, नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इस कार्ड में मिल जाएगी।